बॉलीवुड से एक और दुख की खबर आ रही है। Randhir kapoor और ऋषि कपूर के छोटे भाई Rajiv Kapoor का आज 9 फरवरी 2021 को निधन हो गया है। राजीव कपूर अट्ठाईस Rajiv Kapoor अट्ठावन साल की उम्र में हार्ट अटैक के चलते इस दुनिया को अलविदा कह गए। खबरों के अनुसार सुबह हार्ट अटैक पड़ने के बाद Randhir kapoor उन्हें तुरंत हॉस्पिटल लेकर गए थे, लेकिन जब तक वो हॉस्पिटल पहुंचे तब तक डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया था। Randhir kapoor ने इस दुखद खबर को कंफर्म किया है और कहा है, मैंने अपना सबसे छोटा भाई राजीव खो दिया है, वह अब इस दुनिया में नहीं है। डॉक्टरों ने उन्हें बचाने की पूरी कोशिश की मगर बचा नहीं सके। मैं अभी हॉस्पिटल में ही हूँ और उनकी डेड बॉडी मिलने का इंतज़ार कर रहा हूँ। वहीं Neetu kapoor ने भी इंस्टाग्राम पर राजीव कपूर की फ़ोटो शेयर करते हुए उनके निधन की खबर को कंफर्म किया है। Randhir kapoor ने अपने स्टेटमेंट में कहा कि फिलहाल हम उन्हें घर ले जा रहे हैं और आज शाम में ही चेंबूर स्थित शवदाह गृह में उनका अंतिम संस्कार कर दिया जाएगा। राजीव कपूर के निधन के बाद Karisma Kapoor, Kareena कपूर, Ranbir Kapoor, Armaan jain, संजीव कपूर, महीप कपूर को उनके घर के बाहर स्पॉट किया गया। पिछले ही साल ऋषि कपूर की कैंसर से मौत हो गई थी और Kapoor family इस दुख से उभर भी नहीं पाई थी कि एक बार फिर से उनके फैमिली पर दुखों का पहाड़ आ गिरा है। आपको बता दें, राजीव कपूर एक्टर होने के साथ-साथ प्रोड्यूसर और डायरेक्टर भी थे। उन्होंने उन्नीस सौ तिरासी में फिल्म एक जान है हमसे डेब्यू किया था। इसके अलावा वो कई और बड़ी फिल्मों में जैसे आसमान, लवर बॉय, जबरदस्त और हम तो चले परदेस जैसी फिल्मों में भी नजर आए थे। राजीव कपूर ने जिन फिल्मों को प्रोड्यूस किया था उनमें से आ अब लौट चले, प्रेम ग्रंथ और हीना काफ़ी पॉपुलर रही थी। प्रेम ग्रंथ को राजीव कपूर ने डायरेक्ट भी किया था। राजीव कपूर के निधन की खबर सुनते ही बॉलीवुड में शोक की लहर दौड़ गई है। तुषार कपूर, सोनी राजदान, भावना पांडे, नीलम कोठारी, महीप कपूर सहित बॉलीवुड के कई बड़े कलाकारों ने राजीव कपूर के निधन पर अपना दुख जताया है। हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि उनके परिवार को इस दुख को सहने की शक्ति मिले।